हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope you all are fine. बच्चों स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट चैप्टर, चैप्टर नंबर ट्वेल्व, बाबा जी का बक्सा। जेम्स के बाबा जी एक बड़ा सा बक्सा लेकर आते हैं एंड बक्से के चारों ओर मोटा रंग बिरंगा कागज लिपटा हुआ है इस तरीके से। वे बक्सा लेकर बड़ी मेज पर रखते हैं और बच्चों से पूछते हैं। क्या पूछते हैं बाबा जी? अच्छा बच्चों बताओ इस बक्से में क्या है? सोनिया, ढेर सारे खिलौने। जेम्स, मिठाइयाँ। बाबा जी नहीं, ये दोनों गलत है, ना ही खिलौने हैं और ना ही मिठाइयाँ हैं। जेम्स, लगता है आप बक्से में दाल चावल मिर्च मसाला लेकर आए हो। बाबा जी, अरे नहीं यार, तुम्हारी पसंद की कोई चीज़ है। सोनिया सोचते हुए, क्या चीज़ हो सकती है? जेम्स, क्या आप कहानियों की बहुत सी पुस्तकें इसमें भरकर नहीं ले आए? बाबा जी, नहीं बेटे, इसमें तो खेलने खिलौने वाला कुछ है, लेकिन यह इतना हटी है कि अपने आप खेलता नहीं है। इसका ज़रा सा कान दबा दो, तुरंत तुम्हें खेल दिखा देगा। उन्होंने हिंट देना स्टार्ट कर दिया। जेम्स, तो बाबा जी क्या इसमें कोई जादूगर छिपा बैठा है? बाबा जी, नहीं नहीं, लोग कहते हैं यह चलता है, पर चलता बिल्कुल नहीं है। एक जगह बैठा रहता है, बैठे बैठे चलता है। आप लोग भी गेस करो क्या हो सकता है। जेम्स आश्चर्य से, चलता है फिर भी एक जगह बैठता है, बड़ी अजीब बात है। जो चीज़ चलेगी वह एक जगह भला कैसे बैठ सकती है? बाबा जी, हाँ यही तो बात है, अपने मस्तिष्क पर जोर दो, नहीं बता पाओगे तो बुद्धू कहलाओगे। सोनिया, अच्छा बाबा जी इसका रंग कैसा है? बाबा जी, रंग रंग है गोरा काला। सोनिया, बाबा जी भला ऐसा कैसे हो सकता है, रंग या तो काला होगा या गोरा होगा। बाबा जी लो और पता बताते हैं, यह कभी एक दिन भी विद्यालय में पढ़ने नहीं गया, पर यह बड़ा ही ज्ञानी है, लाखों करोड़ों का हिसाब कुछ सेकंड में लगा देता है। आज इसका सब और बोलबाला है, विद्यालय में, दफ्तर में, रेलवे स्टेशन पर या तुम्हारी पढ़ाई में सहायक भी है और खेल में भी है। सबकी बातें छप छाप कर बताता है। जेम्स, समझ गया बाबा जी, मैं समझ गया, इसका नाम क से शुरू होता है। बाबा जी कहते हैं ठीक, हाँ क से शुरू होता है। जेम्स, इसका नाम अंतिम अक्षर है र। बाबा जी बिल्कुल ठीक, अब इसका नाम बताओ। तो जेम्स खुश होकर कंप्यू, सोनिया उछलकर टर, यानी कि आधा जेम्स ने बताया और आधा सोनिया ने। बाबा जी शाबाश बच्चों, यह कंप्यूटर है, आखिर तुमने इसे पहचान लिया, यह तुम्हारे काम आएगा, पर इसे छेड़कर खराब मत करना।
तो बच्चों this is all about this chapter. मिलेंगे नेक्स्ट चैप्टर में। Thank you so much.